जी तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम Intelligence Club में आप सबका खुश आमदीद। आज हम एक नए टॉपिक के साथ आप सबके सामने हाज़िर हैं। ये टॉपिक समझने से पहले आप सबको पहले ये रिक्वेस्ट है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर का बटन ज़रूर दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिल सके। तो चलिए चलते हैं अपने इस example की तरफ। दोस्तों आज हम सीखने जा रहे हैं Mean और Average। ये Mean और Average जो है ये कैसे निकाला जाता है आज हम इसको समझेंगे। तो इसको समझने से पहले आप, आप उसकी थोड़ी सी डेफिनेशन देख लें कि वो क्या है। डेफिनेशन उसकी ये है कि the mean is the sum of the value of each observation in a data set divided by the number of observations. आपको कोई एक डेटा दी गई होगी, उस डेटा सेट के अंदर जितनी भी ऑब्जर्वेशंस मौजूद हैं आप उनका सम निकालेंगे। उसका सम निकालने के बाद आप उस सम को नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस उस डेटा सेट के अंदर जो होंगी उसके साथ आप उसको डिवाइड करेंगे तो आपको Mean या फिर Average मिल जाएगा। उसका दोस्तों फार्मूला ये है कि x equals to x one plus x two up to x n divided by n। जो x है, x टू है, ये सारे वो नंबर्स हैं या वो ऑब्जर्वेशंस हैं जो आपको मिली होती हैं, और n जो है वो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन होता है। तो चलिए एक example समझ लेते हैं। Example कह रहा है कि find the mean of eight four twenty twenty two. तो अब हम क्या करेंगे, ये जो x है इसको यहाँ पे रखेंगे। एक्स वन हमारा क्या है एट प्लस एक्स टू हमारा क्या है फोर्टीन प्लस एक्स थ्री हमारा है ट्वेंटी प्लस एक्स फोर हमारा है ट्वेंटी टू। तो इन सब का हम निकाल लेंगे पहले सम, आठ और चौदह बीस और बाईस। तो जब हम इनका सम निकालेंगे तो ये टोटल सम जो बनेगा ये सिक्सटी फोर बनेगा। तो जो Average है वो ये होता है कि उन सारे ऑब्जर्वेशन का सम निकालें और उनको उस नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन के साथ आप डिवाइड करेंगे। तो सिक्सटी फोर नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितनी है, एक दो तीन और चार। तो ये चार नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है, तो हम सिक्सटी फोर को इस फोर के साथ डिवाइड करेंगे तो दोस्तों जो हमें Average मिलेगा वो हमें कितना मिलेगा, सिक्सटीन मिलेगा। तो ये आपका जो है Mean या फिर Average निकालने का तरीका है। तो उम्मीद है ये आप सबको समझ में आया होगा। तो चलिए आज के इस, अ, व्लॉग में हम ये समझ ले गए कि Mean या फिर Average किस तरह निकाला जाता है। उम्मीद है ये आपको वीडियो पसंद आई होगी। सबसे प-, ये पहले रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिल सके। Thank you.